दर नभी पर पड़ा रहूंगा पड़े ही रहने से काम होगा दर नभी पर पड़ा रहूंगा पड़े ही रहने से काम होगा कभी तो किसमत खूलेगी मेरी कभी तो मेरा सलाम होगा दर खराबी गंजहा पिनहां कुनद खार रा गुल जिसम हारा जां कुनद खार को गुल बढ़ना आसान है लेकर जिसम का जां बढ़ना और जान का जिसम बढ़ना ये सोच के काबल है तो पज़ो फरमाएं यहां कामिलिन फरमाते हैं हम जब मरतबा फना से गुजरते हैं तो ये जिसम रूँ की तरह होते हैं और रूँ जिसम की तरह होती है जिसम भी पाक लटीफ हो जाता है रूँ भी लटीफ और पाक होती है जब चाहें जिसम रूँ बन जाए और रूँ जिसम की शक्र में मतशक्कल होकर क्रोड जगा पर नजर आना शुरू हो जाए ये किस तरह होती है हदरातِ गिरामी आप अपनी कुवत हाफ़ा पर नजर रखें कुवत हाफ़ा यहां पीछे होती है और ये एक नाख़न इतनी जगाए फुका लिखते हैं कि ये एक नाख़न इतनी जगाए है सर के पीछे दमाग के अंदर इसका एक एसा है इसे कुवत हाफ़ा कहते है आप अपनी सारी जिन्दगी में जो कुछ देखते हैं वो आपके हाफ़े के अंदर रहती है और जब भी खयал करें वो चीज पूरी शकल के साथ सामने आ जाती है मोता खयाल है लेकिन मतशक्ल कि सूरत में सामने आती है अगर यह चोटा सा कुवत है चोटा सा मरकद हाफ़ा इतने जहान को संबले हुए है और जब ख्याल करते हो तो वो ख्याल मतशक्ल हो जाता है मतसबर हो जाता है मतशक्ल हो जाता है तो अगर ये आपके हाफ़े और आपके ख्याल का कमाल है तो जब रब लालमीन तेरी रूँ को अपने जल्वे दे और नबी पाक नूर नबवत की किरनوں से माला माल कर दे तो उस रूख का मतशक्किल होना और जिसम का लतीफ हो के रूख की कह Υयत बढ़ दाशना कोई महाल नहीं है ये उनके करम पर मौकूफ है किसको ये कहिफियत देते हैं किसको नहीं देते जो उनका हो जाए उसे ये कैफियत अता फर्मा देशते हैं हजराते गिरामी उसका इल्म वसी होता है उसकी नजर के हुदूद खत्म हो जाती है ये जो सर की आंक है ना ये दीवार पे जाकर रुक जाती है ये बंदे को लगे तो उसकी सीने तक पसलियों तक बाजू तक चहरे तक जाकर रुक जाती है और जब अंदर की आंक खुलती है तो ये पसलियों से गुजरती हुई दिल को चीरती हुई काईनात का सहर करती हुई गुजर जाती है इसलिए मैंने पहले भी हवाला दिया था लेकर फिर पेश करता हूँ इजा तजर्दत अनिल बदनियते खरजत वतसलत बिलमलाईल आला फटरल कुला कल मशाहद जिस वकत इनसान अंदर बाहर से मकमल जोहर लतीफ बन जाए पाक साफ हो जाए रू की तरह जिसम हो जाए तो फिर रूदनियते हैं फटरल क्ला मलाईला से वहासिल होती है मलाईला सेरे सलूप में वो आखिरी मकام है जहां जाके सेर खत्म होता है اور قرب و مشاہدہ کا وہ منزل ہوتی ہے وہاں قرب و مشاہدہ ہوتا ہے خدا کے ساتھ اور خدا جب اپنے مشاہدے سے واپس کرتا ہے فَتَرَ الْكُلَّ قَلْ مِشَاهَد فَتَرَ الْكُلَّ قَلْ مِشَاهَد حضرات ایک مکان میں اس کی مثال دے دوں ایک مکان ہے چار منزل اور آپ زینہ با زینہ اوپر جا رہے ہیں بتاؤ کتنا کچھ دیکھو گے لیکن جب چھت کے اوپر جا کے دائیں باہیں دیکھو گے تو کیا کچھ نہیں دیکھو گے اور جب زینہ چڑھتے ہوئے اوپر جاؤ اوپر جاتے جاؤ ایک چھتے دوسرا چھتے تیسرا تو کیا تھی ایک پاؤ گے زینہ ہی گھنو گے اور چھت کے اوپر چڑھ کے جب سیر کرنا شروع ہو جاؤ گے فَتَرَ الْكُلَّ قَلْ مِشَاهَد پھر سارا سارا شہر آپ کی نظر میں آ جاتا ہے تو معلوم ہوا ہے کہ عروج کے وقت نظر ایک طرف رہتی ہے کچھ نظر نہیں آتا اور نزول کے وقت چونکہ قوتیں ساری ساتھ ہوتی ہیں عروج کے وقت کچھ نظر نہیں آتا محبوب کی طرف نظر رہتی ہے اور حکمن اور مشیعتن جب وہ واپس ہوتا ہے تو ساری لطافتیں ساتھ ہوتی ہیں نظر پھیلتی ہے فَتَرَ الْكُلَّ قَلْ مِشَاهَد چلتے ہوئے کچھ نہیں دیکھتا ہوتر تو یہ سب کوئی دیکھتا تو اس لیے فرمایا کہ یہ ہم پر ہے کرم کہ ہم کس کس کو کرم سے نواز دیں